जय भीम सभी को नमो बुद्धाय। तो पंद्रह अप्रैल के दिन मेरे मित्र का कॉल आया और उसने यह पूछा कि हमें बुद्ध पूजा में हम जो लोटा रखते हैं, जिसे हम मराठीत आपण ज्याला तांब्याचा लोटा म्हणतो, तो वह रखना चाहिए क्या, ऐसा उसका प्रश्न था। तो मेरा उत्तर यह था कि मैं नहीं रखता हूँ। उसके पश्चात मैंने उससे यह बताया कि एक मतलब यह साइंटिफिक वे है, मतलब जो हम तांबा है उसमें जो पानी रखते हैं वह उसमें बैक्टीरिया नहीं लगता है, वह पानी में बैक्टीरिया नहीं लगता है। यह साइंटिफिक है और यह मैं स्वीकार करने के लिए तैयार हूँ। बट ये जो बुद्ध के सामने जो तांबा का जो लोटा है वह रखने का मतलब क्या मतलब है, यह मुझे समझ नहीं आया है आज तक। तो जब हम यह जानने का प्रयास करते हैं तो कोई मतलब विविध इसके प्रकार बताए जाते हैं। तो पहला प्रकार मैंने यह बताया कि आ, पानी वह जो तांबे का लोटे लोटे में जो पानी रहता है वो उसमें बैक्टीरिया नहीं लगता है और वह मतलब साफ़ रहता है, मैक्सिमम टाइम वह साफ़ रहता है। यह बात मानने के लिए मैं तैयार हूँ, पर जो बुद्ध के सामने रखना है वह क्या बात है, इसका उत्तर जान जानते हैं तो यह पता लगता है कि बहुत से लोग यह बताते हैं, बहुत से भंते यह बताते हैं कि वह परित्रण पाठ हमारे घर में होता है, हम वह लोटा रखते हैं, उसमें पानी डालते हैं, उसमें चार पत्तियां डालते हैं। तो जब हम परित्रण पाठ करते हैं, पूरी पूजा लेते हैं, हम त्रिशरण पंचशील लेते हैं, हम बुद्ध पूजा लेते हैं, हम बुद्ध वंदना लेते हैं, धम्म वंदना लेते हैं, संघ वंदना लेते हैं, त्रिवंदना लेते हैं, तो उसके पश्चात वह पानी शुद्ध होता है और उसके बाद वह हम सबको वो चम्मच रहता है, उस चम्मच से एक एक बूंद सबको दिया जाता है। तो मेरे हिसाब से यह एक प्रकार से हिंदू संकल्पना है और यह एक प्रकार से अज्ञानी बात है, यह एक प्रकार से इग्नोरेंस जिसे हम कहते हैं उस प्रकार का काम है जो हमें नहीं करना चाहिए। यह सरासर गलत है। तो अगर इसके मुझे नहीं लग, लगता कि इस चीज़ के पीछे कोई प्रॉपर रीज़न है, मुझे नहीं लगता ऐसा। बट अगर इस चीज़ के पीछे अगर कोई प्रॉपर रीज़न होगा तो अगर वह मुझे कन्विंस करता होगा तो मैं इसके बाद यह वीडियो डिलीट कर दूंगा और अपनी क्षमा याचना करूँगा इस वीडियो के बाद। अग, बट अगर मुझे उसका प्रॉपर रीज़न मिला तो। पर मुझे नहीं लगता कि इस चीज़ के पीछे कोई प्रॉपर रीज़न होगा। मुझे यह एक प्रकार से इग्नोरेंस जिसे हम कहते हैं अज्ञान, अंधविश्वास, कर्मकांड, इस चीज़ का प्रतीक है, इस चीज़ का यह प्रकार है जो हमें बुद्ध धम्म में नहीं करना चाहिए। बुद्ध पूजा में हमें यह नहीं करना चाहिए, ऐसा मुझे लगता है। तो thank you, जय भीम, नमो बुद्धाय।